जी जो एक गुंजाइश आपने छोड़ी थी वहाँ कोई बात हुई?
कहां पर?
एक गुंजाइश आपने छोड़ी थी
गोरखपुर के। नहीं, अगर आपका संपर्क हो तो उनसे बात कर लीजिए। टिकट अभी घोषित, टिकट हम तुरंत दे देंगे उन्हें। मुझे याद है, आपको याद हो या ना याद हो, जो बात मैं कह रहा हूं आप दोबारा रिकॉर्डिंग निकाल लेना। मैं जो बात कह रहा हूं, जिस समय मैं शपथ के कार्यक्रम में गया था, जो अभी मुख्यमंत्री जी उनके, मैंने अपनी आंखों से देखा था, राधे मोहन सिंह जी को कोई जगह नहीं मिली थी बैठने के लिए। राधे मोहन अग्रवाल जी को वो दाईं तरफ बेचारे अकेले खड़े थे, जहां एक स्टेज बना हुआ था। उनका सबसे ज्यादा अपमान हुआ है। समाजवादी सरकार में सभी नदियों को साफ किया जाएगा। जो नदी हम पूजा पाठ में पानी इस्तेमाल करते हैं वो नदियां गंदी ना हों। भारतीय जनता पार्टी ने मां गंगा से झूठ बोला और जो काम चल रहे थे, ये नदी का किनारा जो गोमती रिवर फ्रंट बना है, ये केवल रिवर फ्रंट नहीं था, एक एग्जाम्पल था कि शहर के अंदर के नाले गंदगियां न जाएं। हमारे उत्तर प्रदेश के जितने शहर हैं किसी न किसी नदी पे के किनारे बसे हैं या वहां के नाले, वहां की गंदगी किसी न किसी नदी में जुड़ जाती है जाके। इसलिए ये शहर तो नहीं हटाए जा सकते। अब एक ही ऑप्शन ये है कि हम शहर में अपनी नदियों को कैसे साफ करें, कैसे उनमें साफ पानी बहे, उस पर समाजवादी सरकार काम करेगी। काली नदी बर्बाद हो गई, हिंडन बर्बाद हो गई, यमुना बर्बाद हो गई। मुझे याद है, शायद आपको भी पता होगा, आप ही ने बताया, किसी ने बताया कि चौधरी चरण सिंह जी हिंडन नदी के किनारे बैठ करके पानी से हाथ धो लेते थे, पानी नहा भी ले लेते थे। सोचिए आप, हमारे गांव में ऐसे बुजुर्ग हैं जो कहते थे कि हम बम्बे का पानी पी लेते थे। ऐसी ऐसी नदियां थी जिसमें साफ पानी बहता था। जिम्मेदार कौन है? जिम्मेदार कांग्रेस है, जिम्मेदार बीजेपी है। और बीजेपी और कांग्रेस का हिसाब किताब लगाओ, कितना पैसा नदियों में बहा गया, बर्बाद हो गया। अब जब दिल्ली जैसी जगह यमुना साफ नहीं हो पाई, ये आईना है गोमती रिवर फ्रंट और वरुणा नदी रिवर फ्रंट जो बन रहे थे, ये आईना है, आईना। जो सरकारें नदियां साफ करना चाहती हैं उनके लिए एग्जाम्पलरी काम है जो उत्तर प्रदेश में समाजवादी सरकार ने करके दिखाया। हजारों करोड़ रुपए की जरूरत नहीं है बर्बाद करने की, प्लानिंग के साथ सही तरीके से किया जाए तो वो नदी साफ बही जा सकती है। और आपने देखा होगा जब डिफेंस कॉरिडोर, डिफेंस का जो एग्जीबिशन थी जिस समय, क्या नजारा था गोमती के किनारे, क्या क्या नहीं हो रहा था वहां। रोइंग हो रही थी, हेलीकॉप्टर्स उड़ रहे थे और नेवी और एयरफोर्स के लोग न जाने कितने कार्यक्रम कर रहे थे। तो ये हर साल हो सकता है और पूरे साल ऐसे कार्यक्रम हो सकते हैं। लेकिन हमारे भारतीय जनता पार्टी के बाबा मुख्यमंत्री, उन्हें इसी की चिंता है जो यहां बैठा हमारा नौजवान जो पूछ रहा है, अरे सांड छोड़ो, गोबर नहीं हटा पाए।
सड़कों पे गोबर। और अभी तो एक वीडियो वायरल हो रहा है, सांड एक बाबा को दौड़ा ले रहा है। हाँ, वो बाबा को दौड़ा रहा, बताइए।